Tarun IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। अभी आपको इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू न्यूज़पेपर में जो खबरें आई हैं उनका हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो खबर है वो है कि अभद्र भाषा के लिए 10 YouTube चैनलों पर वीडियो को अवरुद्ध कर दिया गया है। ये भारत सरकार के द्वारा, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा 10 YouTube channel को अवरुद्ध कर दिया गया, उन्हें रोक दिया गया है। ऐसा इसलिए किया गया है कि सबसे पहले ये आप देखिए कि अभद्र भाषा कहते किसे हैं। अभद्र भाषा सामान्य तौर पर उन शब्दों को संदर्भित करता है जिनका इरादा किसी विशेष समूह के प्रति घृणा पैदा करना या यह समुदाय, धर्म या जाति हो सकता है। इस भाषा का अर्थ भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन इसके परिणाम स्वरूप हिंसा होने की संभावना होती है। तो ये एक डर रहता है। और भारत के विधि आयोग, जिनका कि दो सौ सड़सठवां रिपोर्ट, जिसमें हेट स्पीच यानी अभद्र भाषा से संबंधित आदि के खिलाफ उकसाने के रूप में देखा गया है। भारतीय दंड संहिता में भी इसके कुछ प्रावधान है, जो इंडियन पीनल कोड है, जिसके अंतर्गत एक सौ तिरपन ए और एक सौ तिरपन बी में दो समूहों के बीच दुश्मनी, नफरत पैदा करना करने वाला जो कृत्य है उसको दंडनीय माना गया है। धारा दो सौ पंचानवे ए में भी दुर्भावनापूर्ण तरीके से धार्मिक भावनाओं को आहूत करने वाले कृत्यों को दंडित करने से भी संबंधित है। धारा 505 एक और धारा 505 दो में भी सामग्री के प्रकाशन और प्रसार को अपराध बनाता है और उससे उत्पन्न होने वाली जो घटनाएं हैं उनके लिए प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने 10 YouTube चैनलों को उनको बैन कर दिया गया है, क्योंकि उनमें कथित तौर पर धार्मिक समुदायों के विरुद्ध अभद्र भाषा और सांप्रदायिक विद्वेष फैलाने शामिल है। सो ये इसलिए किया गया था क्योंकि सामग्री में धार्मिक समुदायों के बीच नफरत फैलाने और नकली समाचार, YouTube के अंदर बहुत सारे ऐसे समाचार हैं जो फैब्रिकेटेड है, जो उसको एक तरीके से आ, संचालित करने के लिए और लोगों में एक भावना, जन आक्रोश की भावना फैलाने के लिए और एक तरह की विचारधारा के प्रति समर्पण के लिए इसका प्रयोग होता था। तो ऐसे में झूठे दावे सरकार ने कुछ समुदायों को धार्मिक अधिकार छीन लिए, धार्मिक समुदाय के खिलाफ हिंसक धमकी, भारत में गृह युद्ध की घोषणा और देश में सांप्रदायिक वैमनस्य पैदा कर सकता है, सार्वजनिक व्यवस्था को भी बाधित कर सकता है। तो परिस्थिति ऐसी बन रही थी कि अगर आप इस इस संदर्भ को देखते हैं तो सामान्यतः मुख्य परीक्षा के, सामान्य अध्ययन के मुख्य परीक्षा के पेपर तीन में इंटरनल आंतरिक सुरक्षा में एक टॉपिक है जिसके अंदर ये लिखा गया है कि साइबर सिक्योरिटी के थ्रू कैसे भारत की, भारत में आंतरिक सुरक्षा को खतरा है। तो ये टॉपिक इसलिए भी है कि अगर इस तरह की भाषा उन्माद फैलाने के लिए समाज में फैलाने के लिए you, use की जाती है तो ऐसे में होता यह है कि एक खास वर्ग या विचारधारा के लोग या एक किसी खास जाति और समुदाय के लोग उसके प्रति आक्रोश उत्पन्न हो जाए और तब ये चूंकि साइबर कम्युनिकेशन के थ्रू या आप इसके कम्युनिकेशन के जो विभिन्न आयाम हैं जैसे YouTube, Facebook, Twitter, इनके माध्यम से अगर ये खबर बहुत तेजी से फैलती है और किसी खास वर्ग के विरुद्ध में एक उत्प्रेरक का काम करता है, एक आप समझे तो एक उसको इंसाइट करता है और ये एक तरह से देश के अंदर आंतरिक सुरक्षा को खतरा होता है। इसी तरह की कुछ घटनाएं मॉब लिंचिंग के थ्रू हुई थी जिसमें आसाम में यह घटना हुई थी और उसको सोशल मीडिया के थ्रू संचालित किया गया था। तो इसीलिए भारत सरकार के आईएनबी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय ने इसके ऊपर बैन लगाने का प्रयास किया है। आज का हम दूसरा टॉपिक लेते हैं जिसमें जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे के अंतिम संस्कार के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रवाना हुए हैं। संस्कार में वो शामिल होंगे और भारत के जापान के जो नए प्रधानमंत्री हैं उनसे उनकी मुलाकात होगी। सो इस संदर्भ में ये जो खबर है ये आपके समाज अध्ययन मुख्य परीक्षा के पेपर टू अंतर्राष्ट्रीय संबंध से बहुत ज्यादा मेल खाता है। इसमें जो पृष्ठभूमि ऐसा है कि आबे की इसी साल जुलाई में हत्या कर दी गई थी और टोक्यो के विशाल निप्पॉन बुडोकन इंडोर क्षेत्र में इनका अंतिम संस्कार होना है। तो राजकीय अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए भारत के प्रधानमंत्री जापान के दौरे पे गए हैं और इसके साथ ही जापान की विदेश नीति, चूंकि अब नए प्रधानमंत्री वहां आ चुके हैं जिनका नाम फूमियो किशिदा है, फूमियो किशिदा, तो इनके साथ भी भारत के प्रधानमंत्री की भेंट वार्ता होनी है जो आने वाले समय में भारत और जापान के राजनीतिक संबंधों को मजबूती प्रदान करेगा। और ये आप भी जानते हैं कि भारत और जापान की कूटनीतिक संबंध की ये सत्तरवीं वर्षगांठ है और ऐसे में भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है और जापान जी सेवन की के गुट की अध्यक्षता कर रहा है। तो ये भारत और जापान दोनों के लिए एक महत्वपूर्ण विषय है। आने वाले टाइम में एक ऐसा राजनयिक संबंध बनाने की कोशिश की जाएगी जो आबे का जो ड्रीम था, जो उनका विजन था, जो उनका दृष्टि था, उसको जो नए प्रधानमंत्री किशिदा है वो आगे लेकर जाएंगे। ये भारत के प्रधानमंत्री और जापान के प्रधानमंत्री के बीच ये मीटिंग होनी तय है और उसके बाद इसके जो परिणाम आएंगे वो आप अगले समाचार, अगले विश्लेषण में देखेंगे। धन्यवाद।